शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें संतु जी, संतु जी, देखिए, आलू का बढ़ियाँ वाला सब्जी और पराथा खाईए, हैं? हमको न, कल ही रात पडोसी दे कर गये थे थोड़ा साही माय कर आया है, खा सकते हैं, हमाँ खाईए, न, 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 मैडम, आप खाईएगा अभी सारा कूर्स धरा का धरा रह जाएगा बस दो मिनिट में ये ऐसे भड़तने वाली हैं कि हमारा चीता और संतु से शर्ण जितना तो पक्का का? क्या? ने, टिफिन आप खाईए हमारा टिफिन नी खाया, टिफिन के अंदर का खाया? का है? का है का का है? आमको मूख लगी थी, हम हमारा टिफिन घरीब गुलाए थे, आपका टिफिन देखा तो खा लिया आमने कुछ लेती ना, पुषपाजी? पूछ लेती के जरूओते है, सास है हम आपकी? सास है बिल्कुल है, सास ली गर पर है, ना? तो खाना भी तो घर पर यह बना था ना? तो यह ने? झुषपाजी Jis पूच लेती तो अच्छा होता लेक कोई बात नहीं कॉक्रोच की अत्मा को उसा के रne क्या पिर किरिया है? वो मालाइका दूसरा टिफिन भेज रही है वो वो बोल रिती ही अहा? हाँ जो पॉक्रोच ही था झुषपाजी ठीक है सुने पुष्पाजी, आगे से आपको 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 आपक खुणने दिजिये नहीं दिए दिए नहीं दिए एप अमारे ना हमारे तो भागी फूड़के है जब से यह हमारे जीवन में आई है हमारे घर के सुख चैन, मन की शांती, सब कुछ सब कुछ स्वाहा हो गया है बताने कौन से जन्मों का पाप है जो यह चुडएल हमारे बहुवन के हमारे पढ़ने पड़ी है क्या है तुम दोनों तु चुपी करो नहीं डरी मत पुषपज़ए पुषप़जी गुस्जा यि निकालने न आपको तो हमारे सामने कड़ा कीजिए हमें आपके सामने अज़िए जितना भड़ास है सब अशे निकाली कि ही मन में खुसफुसाने से magari को सानवनने निकालने को समझ जीए यां जितना सामने निकालने से शांती मिल्ता है एकदम में कान में सुनके ना इसा मज़ा आजाए चलिए, शुरू हो जाएगे, सुन रहे हैं, करियाएगे हमारे लल्ला के जीवन में जो आप आई है ना तो उसके जीवन में ना साब बन के बैठ गई हैं सुनके भगिया सुनके खर्वा कहारा कार यू शुक्क करें क्याएग आउ touch, okay अब बाद मासूमियत मासूमियत, मासूमियत बोला ची था मासूम है किसले मासूमियत बोला है? पुष्पाजी मासूम है जो, संतु, पुष्पाजी को पानी दो. पाजी. पीजी, पीजी. पाजी. यह फुटेज देखर हमें यखिन हो गया है कि एकबाल ने जो शूट किया था. वही सच है. गलती लड़की की नहीं. इसका मतलब यह हुआ, माड़की का जो चलान काटा है वो भी गलत हुआ है. हाँ, गलत है ही. काइदे से हमें उसके घर जाकर उससे माफी मांगनी चाहिए और उससे चालान के पैसे वापस करने चाहिए. इन फैक्ट आप करिश्मा सिंग से कहिए, कि यह दोनों काम जल से जल्द हो जाने चाहिए. तब तक फिर एक काम करते हैं, हम F.I.R. की रिपोर्टर केस तायार करते हैं. क्योंकि इस तरह से सरे आम इतने सारी लोगों के बीच, किसी को इतनी बुरी तरही से बेज़द करना, is not tolerable. इस लड़की के खिलाफ सक्त कारेवाह होनी चाहिए. गलत गलत होता है, तर चाहिए किसी ने बिकिया हो. आप ये बात उस लड़की को बता दीजे कि उसके खिलाफ F.I.R. दर्ज की जा रही है. जी मादम सब. बाबा ने भाई को हमेशा ओटों की इज़त करना सिखाया है. मैं इनकी छोटी भेहनू, फिर भी आज तक भाई ने कभी भी मुझसे भी उची आवाज में बात तक नहीं की है. भेहनू इसलिए नहीं कहरी हो मैडम, भाई को अच्छे से जानतू इसलिए कहरी हो मैडम. भाई कभी औरत के साथ बत्तमीजी करी नहीं सकते हैं. यह हमारे संस्कारों में ही नहीं है. एक मिनिट, यह देखिए. पीच सडक पर अमर नाम के इस शक्स ने जब की रिया से बत्तमीजी, रिया ने कर दिया पीट-पीट कर उसका बुरा हाल. पाल जगा सिर्फ यही फुटेज दिखाई जा रही है. इस फुटेज को देख कर बता सकते हैं कि गल्ती किसकी है. बीच बजार कौन किसकी इजद कि धजिया उड़ा रहा है? मजाग बनके रह गय हैं भाई. भाई जहा जा रहे हैं, लोग हसी उड़ा रहे हैं. और अन्जाने में ही सही, पुलिस का भी बराबर का गल्ती है, बराबर जिम्यदार है. किसी ने भी बिना कुछ जाने, बिना कुछ पूछ ताच के हमने आपके भाई को दोशी ठहरा दिया. उनका चलान कार दिया, यह गल्ती हम सबसे हुआ हैं, हम मान रहे हैं. इसलिए हम पुरा महिला पोलिस थाना की टीम की तरफ से आप से और आपके भाई से माफी मांगते हैं. हां. सौरी. चीते. हां. चलान के पैसे वापिस कर दो. जी मैडम. अमारी आपके चलान के पैसे पूरे के पूरे दस हजार. अब इसका क्या करें मैडम? मा विमाल थी. डॉक्टर ने फॉरण उपरेशन कराने को बोला था. कहा था कि फॉरण उपरेशन नहीं हुआ तो मा पूमा में चली जाएगी. बाई उपरेशन की पैसों का इंतिजाम करके दोस की बाइक से धर वापिस आ रहे थे. यह 10,000 रुपे उपरेशन के उनी पैसों में से थे. मा ही टाइम से पैसे लेकर ऑस्पिटल नहीं पॉच पाए. और मा? मा को मा में चली जाएगी. अमर एक एक बार एक एक आखरी बार हमारी आखों में देखके एमानदारी से हमें बताना. यह जो भी मामला हुआ है, इसमें तुम्हारा गल्ती था यह नहीं था? मेरी कोई गल्ती नहीं थी. मैंने कुछ नहीं किया. यह तु गई. अब तुम दोनों अपने पनी पगार तयार रखो. जी तो हमारी पक्की है. बुस्भाजी, बुस्भाजी. मौका के नजाकत को तु समझिये. कितना गमगीन समा है. जब जब आईए. बया, क्या लखिए गा? अरे यार, कितने बार बोलो मैं अब? हजार बार अलग-अलग इंटर्वून में बता चो क्यों है सब. सारी मीडिया मेरे पीछे क्यों पढ़िया, यार? अरे, कितनी बार बोलो गल्ती उस कमीने बाइक वाले की थी? वो मानने वाला था मुझे. गोटो हेल. यार, और कोई काम ही नहीं मीडिया वालों के पास. बस बात का बतंगड बनाना जानते हैं. दिमाग खराब करके रख दिया इनकम बक्तों ने. रिलाक्स, रिया. हर जगा इसी बात की चल्चा हो रही है. तो मीडिया से से इरिटेटिंग कॉल्स तो आएंगे ही ना? मेड़ मेड़ मुझ देखिया, माहा बैठिया, माहा बैठिया. यह ना? चलो. इतनी भी क्या जल्दी है मेडम? पहले हम से तो मिल लीजिये. आप कॉन? जिंदल. अजे जिंदल. रिया जी का लायर हूँ. क्या हुआ? उड़गे तो हते? एड़गेट अजे का नाम सुनकर. ओ, ठीक है. पर आप भटिये सामने से क्योंकि हमें रिया से बात करना है. अगर आपको मेरे क्लाइंट से बात करनी है तो पहले कोट का आरडर लेकर आए. कोट के आरडर के बिना यहां दुबारा आने की गलती मत करना. वरना लेने के देने पड़ जाएंगे. मैडम लॉकडाउन के बाद जॉब की बहुत गिलत हो रही है लोगों को. आप अपनी जॉब बचाईए और चुप-चाप यहां से निकल जाएए. अगर यह वर्दी उतर गई ना तो घर चलाना मुश्किल हो जाएगा. क्या इस तरह से घूर कर देख रही है आप मैडम मुझे? बहुत गुस्से में हैं. क्या लगता आपको इस तरह से मुझे घूर कर देखेंगी तो मेरे थोते उड़ जाएंगे? कुछ नहीं बिगार सकती आप मेरा मैडम. वकील हूँ, अगर मुझे हाथ भी लगाया ना तो बाकी की सारी जिंदगी जेल में गार्डनिंग करते गुजरेगी. अरे जाए मैडम, अगली बार आए ना तो पूरी तैयारी के साथ आना. वरना तुम सब पर मेंटल और फिजिकल हरेस्मेंट का ऐसा किस डालूँगा, कि तुम सब के तोते ओड़ जाएंगे, समझे? अब तो यह कए अब. वकील साब, आपसे कुछ कहने हैं. कहिए ना? क्या हुआ मैडम? दहीं जम गया मूम है? अब कोई पोल के नहीं रही हैं? क्या हुआ वकील सार्? तोते ओड़े? बहुत महंगा पड़ेगा तुमको यह थपड़. अगर तुम सब के तोते ना उड़ाएंगे, तो कहना. रहे, ऐसा केस बनाओगा कि सारी जिंदगी कोट में चक्कर लगाते फिरोंगे तुम तीनों. समझे? मर्दे, पड़ेगा नहीं पड़ गया. पड़ेगा, बहुत महंगा पड़ गया हमको तो, यार. सच में ना, आपको थपड़ने ही पड़ा है. इंडिरेक्ट वे मेन हमको थपड़ पड़ा है. सच बता रहे हैं, महीना भर इसका गुझ ना, कान में जन आइसे करके बसता रहे हैं. का इसे पिटा गे, चिछा? बग, आप... का कह रहे थे, वकील साब, आप आप केस बनाएंगे? आप पर जो केस बनेगा ना अभी वो आप सुन लीजे. पहला पुलिस के काम में अडंगा. दूसरा बावर्दी पुलिस अफसर के साथ अशिष्ट व्याभार. तीसरा अमर्यादित अपत्ति जनिक भाषा का प्रेयोग. ये तीन केस काफी आपको हवालात मिले जाके चक्की पिस्वाने के. आटा गुन्ते गुन्ते ना चूरन बन जाओगे बता रहे हैं हम आपको. रिया के खिलाफ जो F.I.R. है वो कानून हैं. तो कोई माइकालाल हमको रोक नहीं सकता है उससे बात करने से समझ गए? एक छोटा सा सरकारी कागज हमारे पास भी. एक बार इस पर भी नज़र डाल दीजिए. है? इसे कहते हैं अक्रिम जमानत. क्या हुआ? उड़ गया तोते? अब तो अंदाजा हो गया होगा कि किस से बाला पढ़ाया तुमारा? अब जब तक सब के सामने हाथ जोड़कर मुझसे माफी नहीं मांगोगे ना, तो मैं एड़ोकेट अजे जिंदल तुम में से किसी को भी चैन से नहीं बैटने दूगा, समझे? तुम सब के तोते उड़ा दूगा? पकड़िये. हाँ, चले, चले, कहाँ? तुम कहाँ चले, पैसे कहा है हमारी? चोड़िये ना, पुषपाजी, हमारा दूधबाद था ना, हम छोड़ते है ना? ने, ने, वो दूधबाद तो हम खा लेंगे हमको अमारे पैसे जीगे तुम के रखी है, हाँ, चले, चले, बूधबाद पूधबाद है, माफ करने जीगे, पुषपाजी, माज ऐसे है ना, माज, माज कौरिजमा सिंग गये कहां यह सब लोग? अच्छा है क्या बोलती तो? वाट इसकी बढ़ी आवाड़ हो है हॉ Urs सर सर जहिन सर जहिन शर कहा है, किदर, कहा है अरे हम तुमसे पूछ रहे है, हासीना मली कहा है किदर है जहिन सर सर क्या चल कर रहा है! ना आपके थने में चल कर रहा है? यह Congae ColtChristian आसों के रोमेंटिक सपने देख रहा है, और आपकी यसाही है, किसी को भी पीट रही है, कब सुद्रेगाफ का थाना, कहां है करिष्मा सिंग? हम जानते हैं कि करिष्मा सिंग ने बहुत बड़ी गलती की है, उन्हें उस लॉयर को नहीं मारना चाहिए था, लेकिन सर पूरी गलती करिष्मा सिंग की नहीं है, देखिए मिस मलिक, हमें टहलाईए मध, हमें अभी बताईए इसी वक्त करिष्मा सिंग कहा है, बलवाएए, जी सर, अब आप यह क्या कर रही है, अब करिष्मा सिंग का फोन सुभा से नॉट रीचिबल है, हम पुष्पा जी को फोन लगा रहे है, सर, सर, सर आप खाड़े क्यों है, हम को बिल्कुल अच्छा ने लगा रहा है, सर, प्लीज बैठे सर, प्लीज आईये सर, बैठे सर, रखिये, हमें सुनना है, हम कह रहे है, रखिये, हमें सुनना है, हम कह रहे है, रखिये, हाँ, फोन निकलो, फोन निकलो, वहां से, कहां से, इस तरफ से, फोन इस तरफ है, पुष्पा जी, क्या कर रहे है, किसका फोन है, मैडम से, जैहिन मैडम से, जैहिन मैडम से, जैहिन मार्केट में शौपिंग कर रहे हैं, वो क्या है ना, जीता और संतु के साथ हमने शर्थ लगाई थी ना, और वो शर्थ हम जीत गए हैं तो बस उनी की पैसो में राश कर रहे हम पता है अपको, उन दोनों को लगा था कि बाबाजी की आश्रम जाकर करिश्मा जीज जो है वो अपना साहरा गुस्ता काबू करना सीख जाएंगे हलो, पुषपा जी, फोन कट गया क्या नहीं सर, फोन तो चल रहे है लो, पुषपा जी मगर हमने कहा तो उसको संतू, हम यहीं बात कर रहे ना तो हम कह रहे थे, कि उन दोनों को लगा था कि बाबाजी की आश्रम जाने के बाद करिश्मा जी जो है, वो अपने सार गुसा काबू करना सीख जाएंगे हम ते कहा था, ऐसा कभी हो ही नहीं सकता करिश्मा जी कभी बदल ही नहीं सकती अब देखी हम शर्जीत कहें ऐसा कंटाब लगाया करिश्मा जी ने उस इंसान को कि क्या बता है सास हम उनकी, रग-रग से वाकिफ हम उनके हमें पता है, वो कभी सुधर ही नहीं सकती अब कुष्पा जी, देखिए बात यह है कि डीएस्पी सर आयो है थाने थोड़े से अपसेट है बहुत जादा अपसेट है डीएस्पी सर, करिश्मा सिंगा है मैडम सर, कौनसे डीएस्पी वो पूराने माले डीएस्पी सर वही गंजे भुकड एक वही ना मैडम सर वो जो जो जिनका पेट और मठकी एक जैसे दिखते है मैडम सर, अगर वही आया है तो करिपा करके हमारा जो टेफिन है जो जो हमारे टेबल के निचे रखा है उसको आप बचा लीजे आज हम राजमा चावल लेकर आए जो उनके बहुत ही पसंदीदा है क्या है पूरा कपूरा सफाचेट कर जाएंगे हमारे लिए एक चावल का दाना तक नहीं छोडेंगे पुषपाजी आप हमारी बात सुनिये आपको तो पता है ना मैडम सर उनका कैसा राक्षोसो जैसा हाजमा है पूरा का पूरा डानोसो चबाजा और टकार भीना ले आप पस हमारे राजमा चावल बचा लीजिए पुषपाजी कारिशमा सेंग कहा है नहीं हमें तु नहीं पता तु नहीं पता अगर हम शर जीदे हैं कुछ है हम यह शॉपिंग कर रहे हैं अच्छा ठीके पूषपाजी अब थाने आइए फिर बात करते जी जी बस तो राजमा चावल जो है ना रख दिया दे दो क्या बात है क्या राजमा चावल बने राजमा चावल के बारे में पूषपाजी का हाथ कोई नहीं पकड़ सकते थोड़ी जादा है थोड़ी जादा है थीक है थोड़ी जादा है मुफपाजी दिल के बहुत साफ होता है पूषपाजी दिल के बहुत साफ होता है राजमा चावल लून के हाथ का बारे में पूषपाजी दिल के बहुत साफ होता है राजमा चावल उनके हाथ का बारे में हाई कोर्ट के जाने माने वकील अजय जिंदल खपड़कांट अब बेहदी उग्रूरूप लेदा जा रहा है जिस तरह पुलिस की तरफ से श्री अजय जिंदल के साथ दुरूवार गया गया है यहां उसका बेहदी वाइलेंट रेक्शन देखने को मिल रहा है यहां सभी वकिल बहुत गुस्से में और लगातार ऐसा ही करिश्मा सिंग पर पत्काल कानूनी कार्यवाई की मांग कर रहे हैं करिश्मा सिंग ने कोई विकल्प ही नहीं छोड़ा है अब हमारे पास इस आक्रोष को सांथ करने के लिए बस एक ही रास्ता बचा है लाइन हाजिर करने होगी जनता की नहीं करिश्मा सिंग उनसे कहना कि रोज हमारे ओफिस में आके रिपोर्ट करें और मैं ओडर भेज दूंगा क्लियर जी सर जहिन सर है ज्या है कर दो कर दो कर दो